जामनी के चांस्लर भी ओलाफ स्कोल्स वो भी पीछे नहीं है उन्होंने तो बकाइदा ट्वीट करके कहा है कि दुनिया को भारत जैसे भरोसे मंद दोस्तों की जरूरत है इंडिया जर्मनी जो है उनकी जो डिफेंस पार्टनर्शिप है वो पहुत तेजी से बढ़ रही है हर कोई दोड़ा भागा चला जा रहा है इंडिया की तरफ सबकी दोड़ें लगी हुई हैं इंडिया की तरफ यह आप देख रहे हैं जितनी भी बड़ी डवेलपमेंट में दुनिया में उसमें हम यह नजर आ रहा है कि हर कंट्री हर कंट्री का लीडर जो है वो इंडिया की बात करता है और कुछ ना कुछ हो रहा है पुरी दुनिया की कंट्री इसका College summoned इंडिया के साथ चल रहा है, हो रहा है, ट्रेड हो, एग्रीमेंट हो, साथ में कुछ फोरूम्स पर मुलाकाते हो, कॉन्फरेंस हो, समिट हो जो भी हो, अभी तो आपने देख लिया, ब्रेक कॉन्फरेंस, लेकिन अब हुआ यह है के जर्मन चांसलर, ओल आफ शोल्स इंडिया के साथ जूड करने काम कर रहा है, स्ट्रेटर्जिक पार्टनर्शिप को मजबूत करने का काम कर रहा है, और जर्मनी ने इंडिया को स्पेशल स्टेटिस दे लिया, मिलिटरी परचेस के लिए, अच्छा अब सिच्विशन क्या है, जर्मन के मूँ में पानी आता है, जब वो देखते हैं कि इंडियन प्राइम निस्टर जाता है, जाके फ्रांस से चीज़न खरीद लेता है, ठीक जिनकी हजारों करोड रुपे जिनकी वर्त है, और जर्मन चांसलर भी आ गए हैं, और सुने में आ रहा है, इनके बाद स्पेशन की वजीरियाजम भी आ रहे हैं, ताके वो दील लेके जा सके, एद लाद बरे, इदर यूर्पियन वजीरियाजम जो हैं, और जो चांसलर ज जीरियोन पर हैं, जो ऑन उस में खोड़ाख एंचाव हैं मैं और झायुकर बार काईचार के रही चांस चांसी चांस प्रहक इसे जाहियाजम जो हैं, शुजाधाल मतलब मतलब जो फो घंशा मैं तो फट्यूट वांछीर नाम जो इसे दिशिप् इसी जान समयारत बता देता हूं. आज जब बलफ शलोज मिलने आंएं प्राइमिनिस्टर को उछ जब किसी ठीक है यहां पिर यह है कि अज़ टाइम बिल मिलनी है नहीं मिलनी बट फूर आ मुमेंट कि जर्मन जो है अच्छा जर्मन बिजनसमेन भी सारे बैठे हुआ है लेकि जर्मनी का जो मेजर फोकस है वो इंडिया की फार्ज नेवी और एर फोर्स है और यह जो टाइस हैं यह तनी को मजबूत नहीं माजी में बड़े छोटे लेवल पर पार्टनर्शिप रही है ठीक है जी अब प्रॉब्लम कहा है प्रॉब्लम यह है कि जर्मनी वो मुलक है यॉरप के अंदर जो यॉक्राइन की जो वार हो और चाइना की जो असर्ट इवनस है उसके ओपर बात करता है इंडिया के साथ सो जर्मनी जो है वो वो प्लिटिकली यॉरप में अमरीका बनना चाता है तीक है और अमेरिका को जर्मनी से वो प्रावलम्स नहीं है जो अमेरिका को फ्रांस से मसले है तीक है जी अब इंडिया के साथ जो मिलिटरी इंटरेस्ट बढ़ा रहे हैं तीक है जी अब वो कहते हैं कि जर्मनी के अंदर दिर इस पुलिटिकल वेल है क्या है पुलिटिकल व लेट जर्मनी लेट हो गया बही और वो इस चीज में लेट हो गया कि फ्रांस नहीं मार्किट और डी कैप्चर की है अमेरिकन्स का असला तो ऐसा है कि इंडिया चाहता है कि मैं लूँ हर कीमत पर जो मर्जी हो जाओ ठीक है जी अब पहले पहले जर्मन बड़े हैजिटेंट वो काते हैँ यह नहीं लेकर लेके जर्मन फार जर्मन हम जो एप जो है जो खूमत है उनको दे शुड़ आफ तेकन एडिसीन अर्लियर उनको पहले अवाले फैसले ले लेने चाहिए थे कि यह जो आप जर्मन कहाते हैं जी कि हम को प्रोडुक्शन भी करना चाहते हैं ठीक जो है वो बहुत सारी इंडिया के साथ ड्रिल्स में हिसा ले रही है लेकर अट दी अफ दे याद रखिए कि जर्मन एफ फोर्ट्स जो है वो जो भी करें इंडियन अब जब रफेल ले बठे हैं ठीक है जी अब जर्मनी को ख्याल आया है अब जर्मन चांटलर आज आएंगे कि वो यही कहेंगे कि हमसे जो है वो समरीन लो जर्मनी कहता है जी इंडिया मारा नैचरल पार्टनर है ठीक है जी और लेकिन एक तरफ जर्मनी नैचरल पार्टनर है दूसरी तरफ अगर जर्मनी ये करे कि बार बार इंडिया को पिंच करे कि तुम युक्राइन के वाले से ऐसे करो रेसिया के वाले से ऐसे करो तो वह लिग्षा सस्च्छी इंडियन इस तो नहीं नहीं जु को क्यग है अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो ज़िपर देफेंस स्लूस्च realized त्यक्र जी चैनल अ جंतार का जो फोकसस बेस मोथा इज sug t say और आपने बो मौमाले के ने सारे के सारी इनको बड़ा टाइम लगा है कई मुलकों को इंडिया को प्रोसेस करने में जल्दी लग हुई है कि इनने बड़ा टाइम जाया कर दिया देखें जिस दिन अमरीका ने दो जार पांच में इंडिया के साथ इंडो यूएस निकलिटील साइन कर ली जाहिन दोस्तों जर्मनी ने कुसल भारतिय कारियबल के लिए बीजा की संख्या 20,000 से बढ़ाकर 90,000 करने का फैसला किया है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सुक्रवार को जर्मन कमपनियों को देश में निवेश के लिए आमंत्रित करते हुए कहा कि निवेश के लिए भारत से बैतर कोई अस्था नहीं है और देश की विकास गता में भी सामिल होने का यह सही समय है जर्मन बिजनेस 2024 के अठरावे एसिया प्रसान समेलन के संबोधित करते हुए प्रदान मंत्री ने इस बात पर जोर दिया है कि विदेशी निवेश को के लिए भारत की मेकिन इंडिया पहल में सामिल होने और मेक फार द वर्ल्ड में सामि इसके साथ ही उन्होंने मध्यपूर्व में युद्ध विराम का आहन किया देखा जाए तो फ्रांस भारत के साथ डिल करने में काफी आगे है लेकिन जर्मनी पीछे था अब वह भारत के साथ डिल करने में तेजी से रूची दिखा रहा है